Hello friends, welcome back to my channel. Friends, healthy skin पाना हर किसी का सपना होता है, पर हमारे किचन में ही हमारे स्किन की हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन होता है, जिसके बारे में हमें पता नहीं होता। आज मैं बताऊंगी आपको फ्लैक्सीड मास्क के बारे में। ये हमारे चेहरे से Fine Lines और रिंकल्स को कम करती है और स्किन को ग्लोइंग और टाइट रखती है। अगर आप इस फेस पैक को वीक में दो से तीन बार यूज़ करते हैं तो ये आपकी आंखों के आसपास जो भी Fine Lines आ जाती हैं उनको धीरे-धीरे ख़त्म कर देती है। पच्चीस या तीस की एज के होने के बाद आप अलसी के जेल का यूज़ स्किन टाइटनिंग के लिए करेंगे तो आपके चेहरे पर एजिंग इफ़ेक्ट्स कम नज़र आएंगे, क्योंकि इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है जो एंटीऑक्सीडेंट होता है और हमारी स्किन की सारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन होता है। दाग धब्बों को और पिंपल्स को ख़त्म करने में ये बहुत हेल्पफुल होता है, स्किन को टाइट भी करता है। इस मास्क को बनाने के लिए हमें जो दूसरी चीज़ चाहिए वो है बेसन। बेसन चेहरे को क्लीन करता है, डर्ट पॉल्यूशन को स्किन से निकाल देता है, स्किन को फ्लॉलेस बनाता है, एक्ने को दूर रखता है, ओपन पोर से बचाता है, स्किन को स्पॉटलेस बनाता है। तीसरी चीज़ हमें जो इस मास्क के लिए चाहिए वो है Milk Powder. Milk Powder में लैक्टिक एसिड होता है जो हमारी स्किन को ब्राइटनिंग इफ़ेक्ट देता है। लैक्टिक एसिड हमारी स्किन के मेलेनियम प्रोडक्शन को कम करता है, जिसकी वजह से हमारी स्किन बेदाग बनती है। Milk Powder में ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ भी होती है जो स्किन को डीप क्लीन करती है। अगर आपकी स्किन टैनिंग की वजह से डार्क हो गई है तो ये उसे भी लाइटन करता है। चौथी चीज़ जो हमें चाहिए वो है कस्तूरी या आमा हल्दी। हल्दी में स्किन लाइटनिंग प्रॉपर्टीज़ होती है, इसे यूज़ किया जाता है हमारे स्किन से मेलेनियम के प्रोडक्शन को रिड्यूस करने के लिए, हाइपर पिगमेंटेशन, डार्क स्पॉट को हल्का करने के लिए ये हल्दी बहुत ही इफ़ेक्टिव होती है। आपका कॉम्प्लेक्शन अगर डल हो गया है तो भी ये इसे निखारने का काम करती है। ये सारे स्किन के फ़ायदे हमें Kasturi Haldi से मिलते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो किचन हल्दी का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अच्छे इफ़ेक्ट इतने नहीं आते जितने Kasturi Haldi से मिलते हैं। इसके अलावा हमें चाहिए Green Tea. Green Tea में एंटीऑक्सीडेंट होता है, इसमें एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जिसकी वजह से अगर आपकी स्किन पिंपल प्रोन है या फिर एक्ने प्रोन है तो आपकी स्किन के लिए वरदान का काम करती है। तो चलिए अब बताते हैं कि किन चीज़ों का यूज़ करके किस तरह से हम एंटी एजिंग मास्क को बना सकते हैं। इस फेस मास्क को बनाने के लिए हम एक बोल में दो टीस्पून Flax Seeds Gel को लेंगे। इसमें हम एक टीस्पून बेसन, एक teaspoon milk powder, one fourth spoon हल्दी को इसमें डाल देंगे। यहाँ पर हम पेस्ट बनाएंगे Green Tea एक्सट्रैक्ट से। Green Tea को मैंने इस तरह डिप करके पानी में पहले ही रखा हुआ था। हमें इसको इतना लेना है जिससे हम एक अच्छा पेस्ट बना सकें। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पाँच से दस मिनट के लिए ऐसे ही इसको छोड़ देंगे, जिससे ये सारी चीज़ें आपस में मिल जाएं। अब इस फेस मास्क को चेहरे पर लगा लें। ये आपके रिंकल्स और Fine Lines को ख़त्म करेगा अगर आप इसका रेगुलर बेसिस पर यूज़ करते हैं। इस फेस मास्क को फ्रिज में स्टोर करके वन वीक के लिए रखा जा सकता है, ये ख़राब नहीं होगा। 20 से 25 मिनट तक इस फेस मास्क को चेहरे पर लगा रहने के बाद नॉर्मल पानी से धो लें। आप देखेंगे आपके चेहरे में एक चमक आ जाएगी। अगर आपको ये मेरी वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो मेरी इस वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब कर कर आई बेल आइकन को दबाकर उसे ऑल पर सेट कर दीजिए, जिससे जब भी मेरी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए, जब तक अपना ख्याल रखिए, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।